हाय दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम बनाएंगे बोरो और आलू की सब्जी, जो बिहार की फेमस है और बिल्कुल सिंपल तरीके से हम बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम आलू को फ्राई करेंगे। तो हमने यहाँ पे लिया है दो टेबल स्पून सरसों का तेल। और तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगी फिर हम इसमें आलू को डालेंगे। तो हमने यहाँ पे दो बड़े साइज़ के आलू को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है और इसे हम हल्का गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। तो एक मिनट लगे हैं आलू को हल्का गोल्डन होने में। तो अब हम यहाँ पे डालेंगे बोरो। तो हमने यहाँ पे आधा किलो बोरो को पहले अच्छे से धो लिया था, उसके बाद हमने इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब हम इसमें डालेंगे और इसे भी हम हाई फ्लेम पे एक दो मिनट तक हम पकाएंगे। तो दो मिनट हो चुके हैं। तो आलू के साथ बोरो भी हमारी थोड़ी पक गई है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। तो सभी को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। और अब उसी कढ़ाई में हम लेंगे तेल। तो तेल आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और उसमें डालेंगे हम panch foran. जब उससे खुशबू आने लगेगी फिर हम उसमें डालेंगे हींग। और हींग डालने के बाद हम इसमें डालेंगे प्याज। तो हमने यहाँ पे एक बड़े साइज़ के प्याज को महीन काट लिया था और इसे हल्का गोल्डन होने तक हम पकाएंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और दो मिनट के बाद प्याज हमारी हल्की गोल्डन हो गई है, आप देख सकते हैं। तो अब हम ऐड करेंगे इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे भी हम हाई फ्लेम पे एक मिनट तक पकाएंगे। और तब तक ले लेते हैं हम अपने मसाले। तो हमने यहाँ पे लिया है स्वाद अनुसार नमक, haldi powder, mirchi powder, dhaniya powder और jeera powder. और इसमें डालेंगे हम दो से तीन टेबल स्पून पानी और इस सभी मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे पहले हम, और फिर मसाले को हम इसमें डालेंगे। और प्याज के साथ मसाले को हम मीडियम फ्लेम पे ऑयल रिलीज़ होने तक हम पकाएंगे। तो दो मिनट लगे हैं और मसाले हमारे अच्छे से पक गई है, आप देख सकते हैं। बिल्कुल कलर चेंज हो गई है, नीचे से ये छोटे-छोटे बुलबुले निकल रहे हैं, मतलब मसाले हमारे अच्छे से पक गई है। तो अब हम इसमें टमाटर ऐड कर देंगे। तो हमने यहाँ पे एक बड़े साइज़ के टमाटर को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और हमें इसे मीडियम फ्लेम पे एक मिनट तक पकाना है।
तो एक मिनट के बाद टमाटर भी हमारे मसाले के साथ अच्छे से पक गई है। तो अब हम इसमें सरसों का पेस्ट ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पे दो टेबल स्पून सरसों का पेस्ट ऐड किया है और इसे हम हाई फ्लेम पे दो मिनट तक पकाएँगे। और दो मिनट के बाद सरसों मसाले की भी हमारे अच्छे से पक गई है। तो पहले हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें अब ऐड करेंगे फ्राई की हुई आलू और बोरो और इसे भी हम हाई फ्लेम पे एक मिनट तक हम पका लेंगे। और एक मिनट के बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे आपको जितना ग्रेवी रखना है उससे डबल क्वांटिटी में आपको पानी ऐड करना है, क्योंकि हमारी बोरो उसमें अच्छे से पकेगी। तो अब हम इसे कवर करेंगे और गैस की फ्लेम को मीडियम करके हम इसे पाँच मिनट तक पकाएँगे। और पाँच मिनट के बाद हम चेक करेंगे तो बोरो हमारे अच्छे से पक गई है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे धनिया पत्ता और धनिया पत्ता हम इसमें डाल देंगे और इसके बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और तैयार है बनके हमारी बोलो और आलू की सब्ज़ी। अगर आपको यह रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।